हलो दोस्तों प्रभाज किचन में आप लोगों का स्वागत है चलिए दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ गुजराती इस्ठाइल बंद गोवी की सब्जी यह सब्जी बनाने में बहुत असान है खाने में बहुत अच्छा होता है तो चलिए आज हम बंद गोवी की सब्जी बनाने के लिए देखिए हमको क्या क्या चाहिए यह मैंने बंद गोवी ले लिया है इसको मैंने धुल के अच्छे से महिन महिन काट लिया इसको बहुत ही महिन काटना होता है और यह मैंने थोड़ा सा जीरा लिया आधा चम्मच और आधा चम्मच स यह थोड़ी सी दो हरी मिर्च हैं लंबी कटी हुई और यह मैंने सक्कर ले लिया है यह थोड़ी सी खल दी लिया है तो चलिए फिर हम बनाते हैं अपनी आज श्टाइल से अब इसमें हम यह अपना टेल डाल देंगे अब इसको हम थोड़ा सा गरम होने देंगे यह देखिए तेल हमारे जो है गरम हो गया अब इसमें हम अपना जीरा डाल देंगे और यह हींग भी डाल दें इसमें और यह जो हमने राई लिया है इसके वह इसमें डालके थोड़े से चटकने तर पकाना है कि अगर राई चटके गी नहीं पूरी तरह से तो उसमें कच्छा पनाता है इसलिए कभी दी राई यह डालिए तो उसको अच्छी से चटकने दीजिए अब इसी में हम अपना हरा मिर्ष डाल देंगे और अज्रग भी डाल देंगे इसको हम थोड़ा से पकाएंगे और यह हल्दी पावडर भी हम इसमें डाल देंगे हल्दी पावडर हमको जादा नहीं डालना है थोड़ा से डालना है इसको इससे भी हम कम डालेंगे इसको भी निखाल लेंगे और इसको फिर हम अब इसमें डाल देंगे और अच्यक इसको हम चलाते रहेंगे इस तरह से हमको इसे बूलना है कि कलर बहुत त्यारा आता है अब इसमें बंद करके नहीं पकाना है अब इसमें यह जो शक्र लिया है इसको भी हम इसमें डाल देंगे और यह नमक अपने सवाद के अनुसार हम इसमें डाल देंगे आप इसमें लाल विच्ट भी डाल सकती है अगर आप ज्यादा लाल लूज खाते हैं तो आप डाल सकते हैं अग इसको इसी तरह से पकाते ही रहना है अगर इसको में कुछ भी नज्याए गई हमको पकाना है ज्यादा देश भी नहीं पकाना है कि पानी थोड़ा हलका समर जाएं बस इसके बाद इसको में उतार गया है यह मेरी साख्यमा को बहुत पसंद्थी सब्गी वांबे में रहती थी उनको गुजरात के सब्गियां बहुत पसंद्थी गुजरात के खाना उनको बहुत अच्छा नटता तो उन्हों नहीं हमको चुछाया है हम गुजरात और मंबई तो रहे नहीं है अभी तक कि मैं पूरा लाइट दिखा रही हूं आपको ताकि आपको धिक्तत ना हो इसको बनाने में अब यह मुंपली जो हमने रखा है इसको भी हम इसमें डाल देंगे अब यहाँ प्राइब के अब धूता ने कपूपली तो फ्तारी ने दो टता करता ना है इसमें डाल देंगे, पाइब इस प्राइब धेंगे अब इसको हम गैस को बंद कर देंगे यह रेखिए इतनी अच्छी सब्जी रही है अब यह आप सोच रहे हों कि यह पकी कैसे होगी यह बहुत ज्यादा पकाया नहीं जाता यह थोड़ा सा इसका कच्छा पन ही जो है इस सब्जी का टेस्ट है थोड़ा सा कच्छा पन रहेग देखिए अब हमने एक प्रेट ले लिया है इसमें हम इस सब्जी को निकाल लेंगे यह सब्जी इतनी जल्दी बनती है कि आपके मिमान बैठे हो डानिंग टेबर पे उतनी देर में आप इसको बना के उनको दे सकती है यह देखिए हमारी सब्जी बनके तयार हो गई और आ यह सब्जी देखने में तो बहुत असान सी लग रही है खाने में भी बहुत आसान है तो चलिए आप लोग खाईये इंज्वाई करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कमेंड लाइक जरूर करिए थैंक्यू गुल्डे हलो दोस्तों प्रभाज किचन में आप लोग का स्वागत है चलिए दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूं गुजराती इस्ठाइल बंद गोवी की सब्जी यह सब्जी बनाने में बहुत असान है खाने में बहुत अच्छा होता है तो चलिए आज हम